जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। देखिए, मुझे ये कहने में बिल्कुल भी गुरेज नहीं है कि कहीं ना कहीं मुझे भी दीपावली के बाद रिलीज़ हो रही राम सेतु और थैंक गॉड का काफ़ी ज़्यादा इंतज़ार था। जिस तरह के ट्रेलर्स थे, मूवीज़ थोड़ी हटके थी, अलग थी। थैंक गॉड भी एक अलग टॉपिक के ऊपर थी कि मरने के बाद क्या कुछ होता है, और राम सेतु अपने आप में एक मतलब ये कहना चाहिए एडवेंचरस मूवी थी जो कि बॉलीवुड में काफ़ी कम देखने के लिए मिलती है। तो दोनों ही मूवीज़ अलग अलग टॉपिक के ऊपर बनी थी, दोनों से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें भी थीं। अब यहाँ पर अगर मैं थी कह रहा हूँ तो इसका कारण भी है, क्योंकि ये दोनों ही मूवीज़ उम्मीदों पर उतनी ज़्यादा खरी नहीं उतरी। ऐसा नहीं कि ख़राब मूवीज़ है, बिल्कुल नहीं। आप इन मूवीज़ को देखेंगे आपको बिल्कुल एंटरटेनमेंट फील होगा, आपको अच्छी भी लगेंगी। मतलब थैंक गॉड तो एक फील गुड मूवी है, लेकिन उसके बावजूद कहीं ना कहीं देखिए एक जो कंप्लीटनेस की फीलिंग आती है ना, मैं बार बार कंपैरिजन की तरफ जाता हूँ, लेकिन कंपैरिजन इसीलिए होता है क्योंकि अगर मुझे किसी एक जगह खाना खा के आत्मसंतुष्टि मिल रही है, दूसरी जगह खाना खा के मुझे लग रहा है कि नहीं यार कुछ कम रह गया, तो कहीं ना कहीं मेरे मन में सवाल उठता है कि यार वो क्यों कम रह जा रहा है। एक बार होता है, दो बार होता है, तीन बार होता है, लेकिन बार बार आप उस कमी को अगर पूरा नहीं कर पा रहे, इसका मतलब यह है कि आपको खाना ही अच्छा बनाना नहीं आता। और ऐसा ही इस समय थैंक गॉड के साथ भी हुआ है, जिसको कि बनाकर बॉलीवुड ने बता दिया है कि वो कितने गहरे अंधकार के गड्ढे में जा चुका है। बॉलीवुड आलोचकों के निशाने पर है। कारण है कहानियों का चयन। तमाम सिने प्रेमी ऐसे हैं जिन्हें शिकायत है कि बॉलीवुड अच्छी कहानियों का चयन नहीं कर रहा है। अगर गलती से हिंदी पट्टी के प्रोड्यूसर डायरेक्टर द्वारा सही कहानी चुन भी ली गई तो उनके लिए उसे निभाया आज के समय में जब साउथ का सिनेमा दर्शकों के दिमाग पर अपना जादू कर गया हो, एक टेढ़ी खीर है। खराब कहानियां कैसे एक इंडस्ट्री के रूप में बॉलीवुड की हालत खराब कर रही हैं, इसके यूँ तो ढेरों उदाहरण मौजूद हैं, लेकिन पुष्टि तब होती है जब हम हालिया रिलीज फिल्म थैंक गॉड को देखते हैं, जिसे डायरेक्ट किया है इंद्र कुमार ने और इसमें सिद्धार्थ मल्होत्रा, Ajay Devgan और रकुल प्रीत सिंह ने लीड रोल में काम किया है। कहने तो फिल्म को फैमिली एंटरटेनर बनाया गया है, लेकिन जब हम फिल्म को देखते हैं तो फिल्म के पाप पुण्य की कसौटी पर रखा गया है, और क्योंकि फिल्म में आफ्टर लाइफ को भी तरजीह दी गई है तो एक ठीक ठाक फिल्म कई मौकों पर कोरी गप से ज़्यादा कुछ और नज़र नहीं आती। फिल्म क्योंकि इंद्र कुमार की है और इंद्र कुमार पहले ही धमाल, टोटल धमाल, मस्ती, ग्रैंड मस्ती जैसी कॉमेडी फिल्में बना चुके हैं, इसलिए दर्शक थैंक गॉड को भी कुछ उसी से मिलती जुलती उम्मीद के साथ गए थे। लेकिन क्योंकि इस बार इंद्र कुमार ने बिल्कुल अलग टॉपिक चुना है, तो ऐसे में कलाकारों का चयन किया गया हो जो कि इस फिल्म के लिए नहीं बने हो, तो कहीं ना कहीं एक अच्छी फिल्म बनते बनते रह जाती। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जाहिर हो चुका है कॉमेडी बतौर निर्देशक इंद्र कुमार की यूएसपी रही है। थैंक गॉड में भी तमाम ऐसे सीन्स हैं जिनमें हास्य का एक पुट दिया जा सकता था, लेकिन एक एक्टर के रूप में सिद्धार्थ मल्होत्रा ने जिस तरह की रूखी एक्टिंग करी है, दर्शकों को हंसी तो आई होगी, अलबत्ता ये ज़रूर लगा होगा उनके दिमाग में कई बार, मतलब ये सवाल ज़रूर उठा होगा, जिनमें सबसे पहला सवाल तो यही होगा क्या इंडस्ट्री में बाकी कुछ और लोग ज़्यादा व्यस्त हैं जो डायरेक्टर इंद्र कुमार ने आलोचना सहने और तमाम तरह की अनर्गल बातें सुनने का मौका Ajay Devgan और सिद्धार्थ मल्होत्रा को दे दिया।
Thank God जिस तरह की फिल्म है, कहना गलत नहीं होगा कि सिद्धार्थ मल्होत्रा इस फिल्म की कमज़ोर कड़ी। बाकी बात अगर Ajay Devgan की हो तो वो ज़रूर अपना मकसद पूरा करते हुए नजर आ रहे हैं। ये तो बात हो गई फिल्म में हीरो बिरादरी की। अब जब हम फिल्म में एक्ट्रेस पर चर्चा करें तो कई दिलचस्प पक्ष हमें फिल्म में नजर आते दिखाई देते हैं। फिल्म में इंद्र कुमार ने बतौर एक्ट्रेस रकुल प्रीत को मौका दिया। फिल्म में रकुल का रोल भले ही छोटा रहा हो, लेकिन जिस गंभीरता या ये कहें कि तन्मयता से रकुल ने अपने छोटे से रोल को निभाया है, ये कहने में कोई गुरेज नहीं है कि रकुल का भविष्य उज्जवल है। यदि कल की तारीख में रकुल को सही स्क्रिप्ट, समझदार डायरेक्टर और अहम रोल मिलते हैं तो यकीनन उन्हें अपने रोल के लिए अवार्ड मिल सकता है। फिल्म में रोल नोरा फतेही ने भी किया है। उनको निर्देशक इंद्र कुमार ने फिल्म में सिर्फ इसलिए फिट किया ताकि 10 या 5 मिनट और दर्शक सिनेमा हॉल की कुर्सियों पर अपनी पीठ टिका सकें। फिल्म में जो आइटम नंबर नोरा के हिस्से में आया है, उनके साथ उन्होंने इंसाफ ही किया है। फिल्म को लेकर जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि फिल्म आफ्टर लाइफ या यूं कहें कि भविष्य की बातों और पाप पुण्य को लेकर है, तो फिल्म में ऐसे तमाम मौके आते हैं जो बतौर निर्देशक हमें सिर्फ इसलिए बोर कर देते हैं कि कहानी भागती हुई और बिना किसी कनेक्शन के मालूम होती। काश के फिल्म को लिखते वक्त फिल्म के स्क्रिप्ट राइटर को अपनी जिम्मेदारी का एहसास हुआ होता। बहरहाल ऐसा बिल्कुल नहीं है कि फिल्म बुरी है। हाँ, अलबत्ता इतना ज़रूर कह सकता हूँ कि फिल्म एक एवरेज फिल्म की तरह ही दिखाई देती है जो कि इंटरवल से पहले तक आपको हंसाती है, मगर जैसे ही इंटरवल खत्म होता है उस, उसी लीक पर जाती है जिसके ऊपर बॉलीवुड इंडस्ट्री इस समय चल रही। बात बाकी हो तो वही मतलब ये मूवी दो ढाई घंटे के लिए ऐसा है कि बस आपको कुछ दिखाते दिखाते रह गए। निर्देशक समझदार हैं, इस बात को बखूबी समझते हैं और इसीलिए शायद एक ऐसा ब्लंडर हुआ जिसका खामियाजा आम दर्शकों को भुगतना पड़ा। बाकी फिल्म अच्छी है, ये बात आपको समझनी पड़ेगी, या फिर आपको अच्छी लगती है बुरी लगती है आपको देखने के बाद ही पता चलेगा। इसलिए फिल्म देखिए, उसे अपने विवेक की कसौटी पर तौलिए और हो सकता है कि फिल्म आपको अच्छी भी लगे, लेकिन अगर ये फिल्म आपको अच्छी नहीं लगती तो आप इस बात को ज़रूर ध्यान रखिएगा कि भाई बॉलीवुड तो आजकल यही कर रहा है। एक एंटरटेनिंग मूवी है, मैं बार बार कह रहा हूँ, और जो सेकंड हाफ में जो एक ट्विस्ट है ना, वो ट्विस्ट तो ऐसा है कि आपका दिमाग घुमा के रख देगा। लेकिन बात फिर भी वही आ जाती है कि जो चीज़ और बेहतर बन सकती थी उसको बनाने की कोशिश आखिर क्यों नहीं की जा रही। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।